फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे sabudana. ये देखिए कितना अलग-अलग और कितना khila- khila सा sabudana बना हुआ है। तो इसी तरह से sabudana की recipe मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ, जिसे आप व्रत में बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया है sabudana. तो एक कप मीडियम साइज़ का sabudana मैंने लिया है मेजरिंग कप से नाप कर। तो sabudana जो है वो तीन टाइप के होते हैं। सबसे बड़े वाले जो होते हैं उसे फोड़ने वाला होता है। तो यहाँ पर हमने जो लिया है वो मीडियम साइज़ का है। तो इसे हम पहले वॉश कर लेंगे दो से तीन बार। अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने हाफ कप पानी लिया हुआ है। तो यहाँ पर मैंने छः टेबल स्पून के करीब पानी डाला है। आप हाफ कप पानी लेंगे तो उसमें से आपको डेढ़ टेबल स्पून के करीब पानी बचेगा। और साथ में मैं डाल रही हूँ एक टेबल स्पून दही। दही ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है दही वाला तो आप दही डाल सकते हैं, नहीं तो बिना दही के भी इसे बस इस तरह से पानी डालकर हम ढककर रख देंगे पाँच से छः घंटे के लिए भीगने के लिए। आप रात में अगर इसे इस तरह से भिगा कर रखेंगे तो सुबह तक ये भीग कर तैयार हो जाएगी। अब हम क्या करेंगे, हम मूँगफलियों को इस तरह से भूनेंगे। तो यहाँ पर वन थर्ड कप मैंने मूँगफली लिया हुआ है और इसको धीमी आंच में हम अच्छे से रोस्ट करेंगे जब तक इसका छिलका ना निकल जाए। ऊपर से जब तक स्किन फटा हुआ सा ना दिखाई देने लगे तब तक हमने इसे रोस्ट किया है। अब उसी पैन में मैंने एक कप पानी डाला है और एक छोटे मीडियम साइज़ के आलूओं को इस तरह से काट कर पानी में डाल दिया है। और अब हम इसे छः से सात मिनट तक इसी तरह से उबलने देंगे। अगर आपके पास उबला हुआ आलू पहले से मौजूद है तो आप इस तरह से आलू को ना उबालें। तो ये देखिए आलू हमारी जो उबल कर तैयार हो चुकी है। तो जो हमने फल्ली यहाँ पे रोस्ट करके रखा हुआ था अब उसका छिलका हम निकालेंगे। पहले मैंने दो टेबल स्पून मूँगफली इसमें से निकाल लिया है, जिसको हम ऐसे ही डालेंगे। बाकी को हम इस तरह से इसका जो है ऊपर वाला जो स्किन है उसको हम इसी तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए कितनी आसानी से सारा मूँगफली का छिलका निकल गया। ये हमारी मूँगफली बनकर तैयार हो गई। अब इस मूँगफली को हमें मिक्सी के जार में डालकर ग्राइंड कर लेना है। अच्छी तरह से इसका हम पाउडर तैयार कर लेंगे। अब ये देखिए sabudana जो पूरी तरह से अच्छे से भीग चुकी है। sabudana को जब आप प्रेस करके देखेंगे तो ये देखिए एकदम जो है आटे की तरह हो जा रहा है। बस इसी तरह से हो जाना चाहिए, तभी बनाएं, तभी जो sabudana का टेस्ट जो है वो बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर मैंने दो तीखी वाली हरी मिर्च ली है और एक चौथाई कप हरा धनिया लिया है। आपको जितना मिर्ची डालना है उस तरह से आप मिर्च डालें।
तो यहाँ पर हम सबसे पहले पैन में डालेंगे तीन टेबल स्पून ऑयल। यहाँ पर मैं नॉन स्टिक कढ़ाई का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो लोहे की कढ़ाई में बना सकते हैं, लेकिन ऑयली होना चाहिए लोहे की कढ़ाई। पहले से उसमें तेल डालकर थोड़ा गर्म कर लें उसे। तो तीन टेबल स्पून ऑयल डालने के बाद जो मैंने दो टेबल स्पून के करीब मूँगफली बचा कर रखी थी, उसको हल्के हल्के से पहले फ्राई कर लेंगे। इस तरह से फ्राई करके मैंने निकाल दिया। अब इसमें डालेंगे एक छोटे चम्मच जीरा और जो आलू हमने उबाल कर रखा हुआ था उसको हम डाल देंगे। आलू को अब अच्छे से हम इसमें रेड होने तक फ्राई कर लेंगे इसी ऑयल में। आलू जो है वो पूरी तरह से कुक नहीं हुए होंगे, अगर हाफ कुक हुए होंगे तो भी इसे आप इसमें फ्राई करेंगे तो वो पूरे कुक हो जाएंगे, क्योंकि आलूओं को हम डायरेक्ट इस तरह से डालकर फ्राई करते हैं तो बहुत टाइम लगता है। तो इस तरह से थोड़ा उबाल कर ही डालें और चुटकी भर नमक मैंने यहाँ पर डाला है आलूओं में टेस्ट के लिए। तो ये देखिए आलू जब हल्का सा रेड हो चुका था और कुक हो चुका था तब मैं इसमें डाल रही हूँ जो हमने चटनी पीस कर रखा है। बिना पानी के ही हमें चटनी को पीसना है। और ये देखिए अब हम इसमें डाल देंगे हमारे जो भीगे हुए sabudana थे ना, उसको हमने इसमें से डाल दिया है। ये देखिए अब हम इसको इसी तरह से चलाते हुए ये देखिए अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। हीट को मीडियम रखें। अब इसमें नमक डालेंगे, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पे उपवास वाला नमक आप डाल लें, रॉक सॉल्ट। और अब इसे मिक्स करें अच्छे से। और अब हम इसमें डाल देते हैं जो हमने sabudana का पाउडर पीस कर रखा हुआ है उसको डाल देंगे। थोड़ा सा हमने मिक्स किया पहले sabudana को, अब हम इसमें डाल देंगे sabudana का पाउडर। अब देखिए आप मैजिक, जो sabudana है वो कैसे अलग हो जाएगी, एकदम khila khila सा हो जाएगा। ये sabudana का जो पाउडर हम डालते हैं ना, वो क्या काम करता है, वो इसे स्टिक होने नहीं देता आपस में, एक बॉन्ड बनने नहीं देता है साबूदानाओं में आपस में, नहीं तो वो क्या पूरी चिपक जाएगी। जो पूरा पाउडर हमने बनाया था उसको हमने डाल दिया है और मीडियम हीट में इसे अच्छे से सेका है। तो जब इस तरह से ट्रांसपेरेंट नज़र आने लग जाए तब समझिए sabudana बनकर तैयार है। आप चाहें तो लो हीट में थोड़ा ढककर भी इसे सेक सकते हैं, अगर आपको लग रही है कच्ची है तो प्रेस करके देख सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर तो sabudana अच्छे से कुक हो चुकी है। तो मैं इसे इस तरह से निकाल कर आपको दिखाती हूँ। बहुत ही टेस्टी और khila khila sabudana बनकर तैयार है। तो इस व्रत में आप भी इसी तरह से sabudana तैयार करें और recipe पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.